वित्त मंत्रालय ने खाद्य तेल आयात पर रियायती सीमा शुल्क को मार्च 2023 तक यानी छह महीने के लिए बढ़ा दिया है। मंत्रालय के इस कदम का उद्देश्य खाद्य तेलों की घरेलू सप्लाई को बढ़ाना और कीमतों को नियंत्रण में रखना है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने गुरुवार को जारी अधिसूचना में यह जानकारी दी है। सीबीआईसी ने कहा है कि निर्दिष्ट खाद्य तेलों पर मौजूदा रियायती आयात शुल्क की समय सीमा को 31 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया है। इससे पहले मार्च में ये छूट सितंबर 2022 तक बढ़ा दी गई थी। दरअसल खाद्य तेलों के आयात पर सीमा शुल्क और सेस अगले छह महीने और नहीं लगने के फैसले से घरेलू बाजार में तेलों की कीमतों को काबू में रखने में मदद मिलेगी। फिलहाल कच्चा पाम तेल, कच्चे सोयाबीन तेल और कच्चे सूरजमुखी तेल किस्मों पर आयात शुल्क शून्य है। हालाँकि पाँच फीसदी के कृषि उपकर और दस फीसद के सामाजिक कल्याण उपकर को ध्यान में रखते हुए इन तीन खाद्य तेलों की कच्ची किस्मों पर प्रभावी शुल्क साढ़े पाँच फीसद है। दरअसल पामोलिन और पाम तेल के रिफाइंड किस्मों पर मूल सीमा शुल्क साढ़े बारह फीसदी है, जबकि सामाजिक कल्याण उपकर दस फीसद है। इसी तरह प्रभावी शुल्क साढ़े तेरह से बढ़कर तेरह दशमलव सात पाँच फीसदी बनता है। रिफाइंड सोयाबीन और सूरजमुखी के तेल पर मूल सीमा शुल्क सत्रह दशमलव पाँच फीसदी है, जबकि दस फीसदी सामाजिक कल्याण उपकर को ध्यान में रखते हुए प्रभावी शुल्क उन्नीस दशमलव दो पाँच फीसदी बैठता है। वहीं सी के कार्यकारी निदेशक बीवी मेहता का कहना है कि सरकार ने उपभोक्ता हित में रियायती शुल्क की समय सीमा को मार्च तक बढ़ाने का फैसला किया है। उन्होंने कहा है कि सोयाबीन जैसी खरीफ तिलहन की फसल घरेलू बाजार में आने के बाद सरकार को अक्टूबर में शुल्क ढांचे पर एक बार फिर से विचार करने की जरूरत होगी। मेहता ने यह भी कहा है कि वैश्विक कीमतों में गिरावट के कारण खाद्य तेल कीमतों में गिरावट का रुख देखने को मिल रहा है। किसान अपनी तिलहन फसल के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP से कम से कम 15 से 20 फीसद अधिक मूल्य पाना चाहते हैं। इसीलिए यदि थोक मूल्य MSP से नीचे दिए जाते हैं या MSP के आसपास रहते हैं तो सरकार को खाद्य तेलों पर आयात शुल्क बढ़ाने पर विचार करना चाहिए। वैश्विक बाजार में खाद्य तेल कीमतों में गिरावट और आयात शुल्क कम होने से घरेलू बाजार में खाद्य तेलों की खुदरा कीमतों में काफी कमी आई है। हालाँकि आम आदमी के लिए कीमतें अभी भी अधिक हैं। पिछले कुछ महीनों में खाद्य मंत्रालय ने खाद्य तेल कंपनियों को वैश्विक कीमतों में गिरावट का लाभ घरेलू उपभोक्ताओं को देने का निर्देश भी दिया था। Bureau report, market times TV.